हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज मैं आपके साथ इस वीडियो में इंग्लिश compulsory का syllabus लेके आई हूँ, जो कि पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला का है। इसमें ये एक्चुअली Private और जो Distance Education के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी है और रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए भी है। जो रेगुलर कर रहे हैं B.A उनके लिए भी है और Private और Distance Education के लिए भी है। एक्चुअल में syllabus एक ही है, syllabus सेम है, जस्ट मार्किंग का फ़र्क है। जब आपको पेपर मिलेगा तो आपके जो क्वेश्चंस होंगे यूनिट 1, 2 और 3 में, उसमें Distance Education और Private के लिए तो एक ही सेम क्वेश्चन पेपर आएगा, बट रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए अलग आएगा, क्योंकि उनमें जो इंटरनल एक्सेस असेसमेंट होती है वो 25 मार्क्स की होती है, तो उसको निकाल के 75 मार्क्स का उनको पेपर मिलना होता है रेगुलर स्टूडेंट्स को। पर डिस्टेंस और Private स्टूडेंट्स के लिए कोई भी किसी भी तरह की असेसमेंट नहीं होती, उनको पेपर है जो वो कंप्लीट 100 मार्क्स का आता है, जिनकी वजह से उनके जो क्वेश्चन में क्वेश्चंस हैं क्वेश्चन पेपर में उनके मार्क्स बढ़ जाते हैं। सिर्फ यही डिफरेंस है और किसी भी तरह का कोई डिफरेंस नहीं है। syllabus सबका सेम है, बुक सबकी सेम है। तो आज मैं आपके साथ Private और Distance Education का syllabus भी शेयर करूंगी और साथ में रेगुलर स्टूडेंट्स का भी, ता, ताकि रेगुलर स्टूडेंट्स को और डिस्टेंस और Private स्टूडेंट को किसी भी तरह की कोई कन्फ्यूज़न ना रह सके और वो अपनी पे, पे, पेपर्स की जो प्रेपरेशन है वो अच्छे से कर सके। तो ये जो आप देख रहे हो कि ये हमारा जो syllabus है ये Private स्टूडेंट्स और Distance Education स्टूडेंट्स के लिए है। ओके, तो पहले मैं आपके साथ ये शेयर करूँगी, उसके बाद मैं आपके साथ जो हमारा रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए है वो शेयर करेंगे। तो ये हमारा आपके, आप यहाँ पे देख रहे हैं कि आपको यहाँ पे जो बुक है वो है प्रॉस पैराबल की बुक है जो प्रिस्क्राइब्ड की गई है, जिसमें ये 10 चैप्टर्स मेंशन किए गए हैं। First chapter Kubla Khan, second eyes are not here, the death of a hero, fourth grief, second uncle Podger hangs a picture, a doctor's word, green parrots in a cage, doll's house, service of love and desk. ये हमारे जो टेन चैप्टर हैं ये हमें इस बुक में प्रिस्क्राइब्ड किए गए हैं। उसके बाद हमारे पास एक बुक है ग्रामर की, जो English grammar in use की बुक है, ये आपको स्पेशली मेंशन की गई है। इस बुक में से ही आपको इंग्लिश ग्रामर का जो पार्ट है वो एग्ज़ाम में आएगा और साथ में इसमें आपको एक्सरसाइज भी दी गई है। आपको पूरी इंग्लिश ग्रामर की बुक नहीं पढ़नी, ये इंग्लिश ग्रामर की बुक का नाम है और ये इसका राइटर है, तो आपको पूरी इंग्लिश ग्रामर की बुक है जो वो नहीं पढ़नी, आपको जस्ट उसकी एक्सरसाइज जो यहाँ पे मेंशन की गई है वो पढ़नी है। एक्सरसाइज 1 से लेके 37 तक और 69 से लेके 81 तक की एक्सरसाइज आपको ये एक्सरसाइज कंप्लीट करनी है। फर्स्ट से लेके 37 तक और 69 से लेके 81 तक आपको इसी एक्सरसाइज में से जो है पेपर आएगा, उनसे बाहर किसी भी तरह का कोई पेपर नहीं आएगा। आपको स्पेशली इस पेपर में मेंशन किया गया है, ठीक है। तो ये आपका छोटा सा सिलेबस है 100 मार्क्स का, ठीक है। अब ये आएगा कैसे, देखिए यहाँ पे यूनिट वन, यूनिट वन में हमें क्या बताया गया है कि एक आपको लॉन्ग क्वेश्चन आएगा चैप्टर वन से लेके फाइव तक, यहाँ तक आपको एक क्वेश्चन आएगा जो फिफ्टीन मार्क्स का होगा। यो किसी भी थीम, किसी भी एक्सीडेंट या किसी भी करेक्टर पे हो सकता है, ठीक है। किसी भी करेक्टर पे या किसी भी थीम या इंसिडेंट पे आपको एक क्वेश्चन लिखना होगा, ठीक है, जो होगा फिफ्टीन मार्क्स का। नेक्स्ट आपको दूसरा क्वेश्चन आएगा, वो क्वेश्चन आपको होगा सिक्स से लेके टेन चैप्टर्स। अगले फाइव चैप्टर में से एक क्वेश्चन और आएगा, वो भी सेम फिफ्टी मार्क्स का होगा और वो भी थीम, इंसिडेंट या फिर किसी करेक्टर स्केच पे बेस्ड होगा। तो ये थर्टी मार्क्स के आपको टू लॉन्ग क्वेश्चंस जो हैं वो मिलेंगे। उसके बाद यूनिट सेकंड में आपके पास होगा फाइव शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, जो आपको इन टेन चैप्टर में से दिए जाएंगे, ठीक है, इन टेन, इन टेन चैप्टर में से आपको दिए जाएंगे, जो कि हर थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा, मतलब फिफ्टीन मार्क्स का आपको शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे इन टेन चैप्टर में से। नेक्स्ट फोर्थ पार्ट में आपको ट्रांसलेशन आएगी फिफ्टीन मार्क्स की, फाइव स्टेंजाज दिए जाएंगे जो आपको इंग्लिश से पंजाबी में चेंज करने हैं या इंग्लिश से हिंदी में चेंज करने हैं, जो भी आपने मीडियम ले रखा है, ठीक है। तो ये सेकंड पार्ट हो गया हमारा। थर्ड पार्ट में आपको टेन क्वेश्चंस आएंगे, थर्ड पार्ट में आपको टेन शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे और बी पार्ट में भी टेन ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आएंगे। डिफरेंस देखिए आप, आपके पास ए पार्ट है, ठीक है, आपके पास ए पार्ट है, उसमें टेन शॉर्ट क्वेश्चंस हैं और फिर बी पार्ट है उसमें टेन ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं और ये सभी क्या हैं, टू टू मार्क्स के हैं, मतलब ट्वेंटी मार्क्स का ए पार्ट, ट्वेंटी मार्क्स का बी पार्ट और टोटल फोर्टी मार्क्स। और ये क्वेश्चन आपको कहाँ में से, कहाँ से आएंगे, एक तो आपको, अ, एक्सरसाइज में से आएंगे, ये रही इंग्लिश ग्रामर की एक्सरसाइज जो हमने ऊपर बुक की है इंग्लिश ग्रामर इन यूज़ की, उसमें से जो एक्सरसाइज दी गई थी उसके उनमें से आपको ये क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और ये क्वेश्चंस जो होंगे फोर्टी फोर्टीन होंगे, फोर्टीन फोर्टीन होंगे और आपने उनमें से टेन टेन क्वेश्चंस करने हैं, मतलब आपको ए पार्ट में भी फोर्टीन क्वेश्चंस होंगे जो आपको टेन करने हैं, बी पार्ट में भी फोर्टीन क्वेश्चंस होंगे जो आपको टेन करने हैं। ये बी पार्ट ऑब्जेक्टिव टाइप है जिसमें आपको first second third fourth option दी जाएगी और उसमें आपने टिक करना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। ठीक है, तो ये आपका सिलेबस है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। आपका सिलेबस सिर्फ कितना है, आपको सिर्फ ये टेन को चैप्टर्स लर्न करने हैं, इनमें से लॉन्ग और शॉर्ट दोनों टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। और ये ग्रामर की बुक है जिसमें से आपको सिर्फ ये एक्सरसाइज मेन जो करनी है और इनमें से आपको शॉर्ट जो है पार्ट थर्ड में शॉर्ट क्वेश्चंस या ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस के तौर पे पूछा जाएगा। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। ठीक है, ये हमारा syllabus private and distance education के स्टूडेंट्स के लिए है। Be careful private and distance education students के लिए। फ़र्क सिर्फ इतना है, मैंने आपको पहले भी बताया, सिर्फ क्वेश्चन पेपर की मार्किंग का फ़र्क है जो यहाँ पे है। पैटर्न सेम होगा, पैटर्न में कोई फ़र्क नहीं है, जस्ट मार्किंग में फ़र्क है, क्योंकि यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स का पेपर है, रेगुलर स्टूडेंट के लिए सेवेंटी फाइव मार्क्स का पेपर है। इसीलिए यहाँ पे जो है हर क्वेश्चन में मार्क्स बढ़ा दिए गए हैं ताकि उसको हंड्रेड मार्क्स का किया जा सके। मैं आपके साथ अभी स्क्रीन पे रेगुलर का भी सिलेबस शो कर देती हूँ, उसका भी पैटर्न आपको समझा देती हूँ ताकि आपको कोई कन्फ्यूज़न ना हो। ये आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए है। ये देखिए, for regular students B A first semester, semester first, English compulsory, communication skill का पेपर है, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसमें आपको देखिए सेम वैसे ही चैप्टर्स हैं, टेन सेम चैप्टर्स हैं, कोई फ़र्क नहीं है, सेम बुक है, सेम ग्रामर बुक है और सेम ही हमारी एक्सरसाइज है। तो यहाँ पे आपको पता चल गया कि हमारे सिलेबस में कोई भी फ़र्क नहीं है। ठीक है, और उसके बाद आप यहाँ ऊपर देखिए कि आपको सेवेंटी फाइव का पेपर है और इंटरनल असेसमेंट सेवेंटी ट्वेंटी फाइव marks की है, मतलब आपका पेपर रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए पेपर कितने मार्क्स का है, सेवेंटी फाइव मार्क्स का। जैसे कि यूनिट वन में हमने पीछे भी देखा था कि टू क्वेश्चंस आएंगे, वो उधर फिफ्टीन फिफ्टीन के थे पर यहाँ पे इलेवन और टेन मार्क्स के हैं। फिर उसके बाद फाइव शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे जो कि थ्री थ्री मार्क्स के होंगे, आपको फोर करने हैं और वो कितने के होंगे, ट्वेल्व मार्क्स के। उसके बाद हमारे पास जो है फाइव सेंटेंसेस हैं ट्रांसलेशन के, वो भी आपको टेन मार्क्स की है, उधर फिफ्टीन मार्क्स की थी, आपको टेन मार्क्स की है यहाँ पे। ओके, और जो पार्ट थर्ड है उसमें उधर टेन क्वेश्चंस थे पर इधर आपको एट क्वेश्चंस दिए गए हैं दोनों में। ए पार्ट में भी एट क्वेश्चंस हैं, बी पार्ट में भी एट क्वेश्चंस हैं। ट्वेल्व क्वेश्चंस होंगे हर पार्ट में, आपको एट एट अटैम्प्ट करने और एट एट जो है वो टू टू मार्क्स के होंगे, मतलब कि ये आपका फिफ्थ थर्टी टू मार्क्स का जो है शॉर्ट क्वेश्चंस आपको आने वाले। ये देखिए, ठीक है, तो सेम पेपर है, सेम पैटर्न है, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है, जस्ट मार्किंग का फ़र्क है। वो आपको जब आपने रेगुलर में एडमिशन फिल किया है तो आपको उसके अकॉर्डिंग पेपर मिलेगा, और डिस्टेंस और Private में जिसने एडमिशन लिया उनको उनके अकॉर्डिंग एक पेपर मिलेगा। बुक सेम है, सिलेबस सेम है, सिलेबस में कोई भी फ़र्क नहीं है, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन आप ज़रूर ध्यान रखिएगा कि इस इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन एग्जामिनर की तरफ से क्या है कि कैंडिडेट है जो question one only at one place, सिर्फ एक जगह पे क्वेश्चन अटैम्प्ट करेगा। ये नहीं है कि आपने एक शीट पे एक क्वेश्चन लिख रहे हो, दूसरी, तीसरी, चौथी स्क्रीन पे जाके, शीट पे जाके फोर्थ क्वेश्चन लिख रहे हो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक जगह पे एक बार में ही क्वेश्चन ख़त्म करोगे। मानो आपने यूनिट जो है सेकंड थर्ड शुरू कर ली कि हम शॉर्ट क्वेश्चन पहले कर देते हैं, तो जब तक यूनिट थर्ड ख़त्म नहीं होती आप बीच में यूनिट सेकंड नहीं शुरू करोगे, ठीक है। तो इससे एग्जामिनर को भी कंफ्यूजन होती है चेकिंग करने में, और आपको भी कंफ्यूजन रहती है कि हमने ये कर लिया या नहीं किया, तो आप भी ढूंढते रहोगे और वो भी चेक करते हुए ढूंढते रहेंगे। तो जब तक आपका आ, कोई भी एक यूनिट जो भी आप शुरू करो अगर वो ख़त्म ना हो तब तक आप दूसरी या पहली या थर्ड यूनिट नहीं उठाओगे। तो ये बेस्ट वे है कि आप पहले फर्स्ट यूनिट करो, सेकंड करो, थर्ड करो। अगर आपको थर्ड पहले बेटर लग रही है कि हमारे थर्टी टू मार्क्स के हमारे शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, हमें वो करने चाहिए, तो आप वो उठा सकते हो। यूनिट आप पहले कोई भी उठा सकते हो, पर पहले उसको अच्छे से कंप्लीट करो। कंप्लीट करने के बाद यूनिट सेकंड और फर्स्ट उठाओ, यूनिट थर्ड उठाई, फिर यूनिट सेकंड उठा लो, फिर यूनिट फर्स्ट उठा लो, जैसे भी आपको ठीक लगता है। पर अगली यूनिट तभी उठाना जब आपकी फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हो गई हो, जो भी आपने अटेम्प्ट की है। उम्मीद है आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा। अब अच्छे से आपकी प्रेपरेशन हो जाएगी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको English ग्रामर इन यूज़ की बुक में से जो हमें यहाँ पे एक्सरसाइज दी गई है वो एक्सरसाइज मैं आपको कंप्लीट करवाऊंगी, क्योंकि हमें उसी एक्सरसाइज में से जो है क्वेश्चन पेपर में से क्वेश्चन आएंगे, तो हम उन्हीं एक्सरसाइज को अच्छे से रिवाइज करेंगे ताकि आपके ग्रामर में से मार्क्स कहीं भी कट ना हो। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कहीं कंफ्यूजन रहे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम English ग्रामर इन यूज़ की बुक के साथ मिलेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगे होगी। Thank you so much.